हेलो, राइटिंग टास्टू लिखना कोई ना चाहिए चाहिए, नमबर आफ आइडियाज नहीं चाहिए, यू डो नीट नमबर आफ आइडियाज सिर्फ एक या दो या तेन आइडियाज भी होते हैं, आपना ऐसे बड़ा वदियतरी के नाल, बैंड स्कोरिंग ऐसे लिख स सब्सक्राइब करो वीडियो बहुत मज़ेदार है शुरू तो लेकर एंट तक जरूर देखे हो आज मैं तानों इस वीडियो वीडियो वेचे राइटिंग टास्टू देवेच जड़े बच्चान दे 5.5 ते बैंट स्कोर स्टाक हो जानदा या इंप्रूब नहीं कर पहुं वीडियो दी श्रवाद कर देंगा चैनल सब्सक्राइब तुदेंट जैसे तरह तुसी लेप्टाफ दी स्क्रीन देख सागे जैसे प्रॉपर सल्यूशन देता इंट्रोडक्शन दे बाड़ी पेराग्राफ वान्दा वेको तुसी नॉर्मल जदो स्टार्ट कर देजिए क अपने ऐसे नूँ बड़े सिंपल ते सही तरीकी दना जेस तरह देखो स्टेट्मेंट जवेट वाइट बोड़ दे लिखी सी होता मैं जस्ट उनूँ पेराफ्रेस कीता देखो किस तरह एट इस ओफन सीन दाट इंडिजूशन आर नोट प्रेफरिंग तु प्रफॉर्म टाइप ओफ फिजिकल एक्टिवेटेज सच एज जॉगिंग और वाकिंग और मैनी मोर डिस्पाइट नौइंग ओल्ड़ पॉजिटिव इंपक्ट ऑन हुमन बॉड़ी देखो एदे विच की कीता मैं जस्ट उनू पेराफ्रेस कीता ते एक कदी लाइन अपा हो दे अपन रिस्पाउंस मतलब एचीज पढ़न तो बाद एक्जाम दानों पता लगता है कि बच्चे ने अगे टास्क देविच लिखना किया जिस तरह में इते लिखिया देर आर प्लेथार आफ रीजन्स बिहाइंड इस डिस्टर्बिंग टेंसी बट हैंडफुल ऑफ पॉसिबल म मैं ज़स्टिक को चीज कह रहा है कि एनू सिर्फ तुसी फॉर्मल लेंगवेज देवेच लिखना सिख रो मैं ऐसे दे जड़ी है थीसिस स्टेटमेंट वाली वीडियो जड़ी बनाई होई केड़े ऐसली केड़ी थीसिस स्टेटमेंट नों चाही दिया जो नहीं वीडियो दे लास्ते लिंक तानों मिल जुगा यहां मेरी डिस्क्रिप्शन चे जाके तुसी देख सकते हो उस्यों सारी वीडियो देख सकते हो उस्तों बाद एदी स्टार्डिंग आपा कर दें बॉड़ी पैराग्राफ वान दी होन मैं तानों दस्वोंगा कि बॉड़ी कि मैं ऐसे विच एक आइडिया देता ते ओधी ही इलाबोरेशन कर रहे हैं देखो जेस तरह स्टार्डिंग जापा सारे कनेक्टर लोंदे हैं तो बिगिन विद नो प्रॉब्लम कोई दिक्कत नहीं है ठीका इदी स्टार्डिंग आपा किस तरह कर सकते हैं आप आल्दो द इदिन आल एक किया कि एक्जामनर नो पता लग जानद है कि तानूं स्ट्रक्चर लिखना होंदा उनका इबचे कहने कि सथी नहीं लिखने आ रहे देन कॉम्प्लेक्स ट्रक्चर दे वेच तुसीं जाके आपने आपनों ज्यादा कॉम्प्लेक्स कर लोगे ज्यादा स्ट् इदिन आपने ज्यादा कि तानूं स्ट्रक्चर देटा कि लोग को सई जगा इन्हीं एक्स्प्लेंड करूंगा मैं कोई दूसरा पॉइंट नहीं लिखूँगा एसे तरह दी clarity examiner तो अड़े ऐसे चो लबदाया जेते तुसी उन्हों एक clarity दे देंदे और बैंट अड़े बन जानदे देखो connectors केड़े केड़े यूज करने मैं तो अंदासदा CC के में यूज करनी है cohesion and coherence आपा किस तरह जड़ी maintain कर देखो starting point में इत्व कीता इत्थे point start करने तो बाद उस तो बाद आपकी कर देया आप इत्थे connector लगा देता to explain it more मतलब की मैं एक connector तो examiner नूँ पता लगदा है कि होने जड़ा point में नूँ बच्चे ने दस है नूँ अगे explain कर लगाओ देखो उन point में की देता सीगा appropriate places for walking कि लोग का को मतलब जगा ही नहीं गिया appropriate places नहीं गिया walking कर न वास्ते तो उन्हें explain कर दे में लिख्या है in the current time individuals are finding a place where they can perform physical activities but because of huge traffic on the roads they have a fear in their mind to lose their precious life होन रेखो उन पॉइंट में दस है कि appropriate places नहीं है गिया appropriate केस्तरा नहीं है गिया हो मैं सारा अगे explain कर रहे हैं इत्तों लेके ते because of precious life तक मैं explain की था होन मैं explain करूंगा precious life तो बाद मैं की लिख्या because of road accidents and rash driving मैं भी दास देता कि road accidents करके ते rash driving मतलब लोग की जड़ा driving अच्छे तरीके ना नहीं कर दे हो दा रीजन है फिर इस तो बाद देता as a result उन इदा ने तीजा की निकल के हो दा होन जो मैं इथे point दस है सीगा उनू प्रापर तरीके ना में इथे होदा as a consequence भी दस दूंगे नूँ अपा as a consequence भी लेख सकते हैं कई बच्चे नूँ consequently लेख देया फिर में लेकिया human being are not much for the reason दस था human being are not too much interested in this particular activities which is extremely beneficial for them ते लोग की इस करके इदा result एया कि लोग की इस करके interested नहीं आगे इस particular activity देविच जेडी होना लेई बहुत ज़्यादा beneficial है ओ क्यों नहीं आगे ओधी मैं सारी explanation इथे देती होईया to explain it more देविच इथे मेरी explanation होगी अगे ओधा consequence दस है ते last मैं उन्हें justify कर देता अपने एक example देखे विचे ता डी कोई भी journal knowledge नी चेको ने example देविचे सर्फ percentage होनी चाही दिया सर्वे है किया यह report किया ओधे accordingly अपने point नो justify करना वास्ते तो उसी fake example भी लिख सकते हो जिस तरह मैं लिखिया according to the report of हिंदुस्तान टाइम नीजपेपर 85% of people left walking because of fear of mishappenings on roads मैं पॉइंट किता सी कि appropriate places नहीं है गिया फिर उन्हें की किता explain फिर उदा मैं की दस्या consequence consequence मतलब result दास दता कि आ कारण है जेदे करके चीज हो रही है ते उन्हें justify करना वास्ते मैं example भी लेख दती जेदे नाल एक examiner नो मेरे ऐसे नो understand करने विच प्रॉब्लम नहीं आओगी तो मेरे ऐसे नो band scoring जड़ा ओ ऐसे consider करूगा ते मेरे बैंड वी दाओगा इस करके ज्यादा confuse ना ओया करो टास्टू लिखन वास्ते ते इस तरह दिए beneficial वीडियो देखने वास्ते चैनल नो ज़ूर करो तो मेरे दूसरे चैनल में सब्सक्राइब करो जड़ा मैं व्लॉगिंग चैनल में आया सो मिल दें नेक्स्ट वीडियो च सास्रीकाल वीडियो नूँ ज़रूर लाइक टे शेयर ते कमेंट करके जरूर दस्टे के वीडियो किस तरह भी लगी